रहिए। हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं योगेंद्र कुमार जी, मार्केटिंग हेड हैं इफको में सर, और सहकारी समितियों से एक लंबे समय से जुड़े रहे हैं। समझते हैं कि किस तरह से कामकाज होता है। सर, आज ये जो विधेयक है इसको आप मील का पत्थर कहें या यूँ माने कि एक बड़ा बदलाव बहु राज्य सहकारी समितियों के अभी तक के जो कामकाज के तरीके थे उसमें है।
आज का ये पारित विधेयक सहकारिता में निश्चित रूप से नए युग की शुरुआत है और सहकारिता की मूल भावना और सहकारिता के माध्यम से विकास को प्रशस्त करने का एक अचूक एक विधेयक है, जिससे सहकारिता में समग्र प्रगति होगी, सर्वांगीण विकास होगा और सहकारिता के माध्यम से जन जन को सुविधाएँ दी जा सकेंगी, उनका ख्याल रखा जा सकेगा। हम तो सही मायने में कहते हैं, SahkarSeSamriddhi के लिए ये एक बहुत ही आवश्यक विधेयक था जिसको आज सरकार ने पास किया है। और इस विधेयक के पास करने से किसी भी तरीके की जो विसंगतियां थीं एक्ट में, जो कमियां थीं, उनको दूर करके एक आदर्श विधेयक के रूप में इसको पास किया गया है। इसके लिए मैं माननीय प्रधानमंत्री जी को और अपने माननीय सहकारिता गृह और सहकारिता मंत्री जी के प्रति आभार व्यक्त करूंगा और उनको बहुत बहुत कोटिशः बधाई दूंगा कि एक इतना अच्छा विधेयक जो आप लेकर के आए हैं, इससे SahkarSeSamriddhi का मार्ग प्रशस्त होगा और सर्वांगीण विकास के लिए सहकारिता एक अच्छे तरीके से, कारगर तरीके से काम कर पाएगी।
योगेंद्र जी, चुनाव प्रक्रिया में जो सुधार किए गए हैं ये कितनी बड़ी एक तरह से समस्या रही है बहुराज्य सहकारी समितियों के विकास को भी लेकर, और जो तमाम तरह की एक तरह से इनडिस्क्रिपेंसीज जो कहते हैं उनमें जो देखा गया।
ये एक बहुत ही आवश्यक कदम है और बहुत ही हितकारी है सभी हितधारकों के लिए, पूर्णतया प्रजातांत्रिक मूल्यों की रक्षा के लिए और सभी की जनभागीदारी सुनिश्चित करने के लिए जो एक चुनाव प्राधिकरण बनाया गया है, ये एक बहुत ही सही कदम है। इससे सहकारिता में स्वतंत्र, निष्पक्ष और भेदभाव रहित चुनाव हो सकेंगे। ये पहले नहीं हो पाते थे, जिनके लिए ये बहुत ही बहुत ही कारगर है और मैं इसकी बहुत बहुत भूरी भूरी सराहना करता हूँ। इस, इस चुनाव प्रक्रिया के बदलाव से निश्चित रूप से सहकारी, सभी सहकारिता के हितधारकों का भला होगा और उनको आगे बढ़ने का मार्ग मिलेगा।
जी योगेंद्र जी, सरकारी दखल को कम करने की तरफ भी कई ऐसे प्रावधान किए गए हैं। सरकारी दखल ने किस तरह से इन समितियों को अभी तक नुकसान पहुंचाया है, जो लगता है कि इस नए विधेयक के साथ एक बड़ा बदलाव अब दिखाई देगा?
देखिए, अभी जब से हमारा सहकारिता मंत्रालय बना है तस, तभी से निष्पक्षता, पारदर्शिता और प्रजातांत्रिक रूप से नियंत्रण की एक जो अनूठी विचारधारा प्रस्तुत हुई है और एक काम शुरू हुआ है, उससे राजनीतिक हस्तक्षेप बिल्कुल न्यूनतम होगा और न्यूनतम है।
सहकारी समितियाँ, सहकारी समिति के सदस्यों और वहाँ के अपने सदस्यों के सेवा भाव के लिए हैं, उनकी उनकी, उनके लिए एक बहुत अच्छा एक सभी सुविधाएँ पैदा करने के लिए हैं। अभी जोर दिया जा रहा है सुविधाओं के ऊपर। सहकारिता के माध्यम से बहुत सारी ऐसी सुविधाएँ भी मिलने वाली हैं या मिलनी शुरू हो गई हैं। सत्रह हज़ार से अधिक, अठारह हज़ार के करीब हमारी सहकारी समितियों में सीएससी के केंद्र खुल गए हैं, जहां पे 300 सुविधाएं जो सीएससी केंद्रों से मिलती थी हमारी सहकारी केंद्रों से, सहकारी समितियों से मिलेंगी। सहकारी समितियों के लिए अभी तीन नई मल्टी स्टेट कोऑपरेटिव सोसाइटी का गठन किया गया है, जिसमें आज बीज, जिसमें मुझे भी स्थान मिला है, भारतीय बीज सहकारी समिति लिमिटेड का मैं भी अध्यक्ष निर्वाचित हुआ। माननीय गृह एवं सहकारिता मंत्री जी का एक मूल उद्देश्य है कि कैसे हम जो अट्ठासी प्रतिशत लघु और सीमांत कृषक हैं उनको गुणवत्तायुक्त बीज दे पाएँ और उन गुणवत्तायुक्त बीजों को देने के लिए बीज उत्पादन का काम समिति स्तर से किया जाएगा और समितियों को अच्छी क्वालिटी का बीज किसानों के उपयोग के लिए मुहैया कराया जाएगा। ये कि बहुत बड़ा उनका आदर्श कदम है। साथ ही हम अपने बीजों को इस हद तक अच्छी तरीके से पैदा करें जिससे हम पूरे किसानों की बीज की आवश्यकता को सहकारिता के माध्यम से पूरा करेंगे। दूसरी एक सहकारी समिति बनाई है माननीय ने, जिसमें निर्यात मूलक है, वो सहकारिता के माध्यम से निर्यात किया जाएगा।
जी। हम्म।
और तीसरी जो माननीय प्रधानमंत्री की इस समय सर्वोच्च प्राथमिकताओं में से एक है, खेती को कैसे विषमुक्त किया जाए, रसायन मुक्त किया जाए, इसके लिए जैविक उत्पादों का वो अपने उत्पादन किया जाएगा, जिसके माध्यम से और किसानों को अच्छे जैविक उत्पाद उपलब्ध करा करके कृषि में टिकाऊ खेती की एक नए मार्ग को आगे प्रशस्त किया जाएगा। और किसान भाइयों को जो अभी बहुत सारी समस्याएं हैं, बहुत सारे रोग हो रहे हैं नए नए, बहुत सारी हमारी ज़मीन कमज़ोर हो रही है, जल प्रदूषित हो रहा है, वायु प्रदूषित हो रही है, इन सभी से हमको निजात मिल सकेगी।
जी। योगेंद्र जी, आर्थिक रूप से जो बीमार समितियां हैं उन्हें भी पुनर्विकसित करने के लिए भी फंड का एक तरह से प्रावधान किया गया है। साथ ही साथ छोटे निवेशकों के हितों को ध्यान में रखा जाएगा। इसके साथ कितना बड़ा बदलाव आप ये मानते हैं जब आप मानते हैं कि बोर्ड में महिलाओं को, अनुसूचित जाति जनजाति के लोगों को भी अब प्रतिनिधित्व का प्रावधान किया गया है?
पहली बार इस विधेयक में आया है महिलाओं की भागीदारी, दो डायरेक्टर जो है महिला रखे जाएंगे और उसके साथ ही एक जो निदेशक होगा, संचालक होगा, वो संचालक हो गया तो अनुसूचित जाति का या जनजाति का, ऐसा प्रावधान किया गया है। और जो आमेलिन किए गए, जो कोऑप्टेड जो डायरेक्टर होंगे, उनको भी उनके योग्यता के आधार पर रखने का प्रावधान किया गया है। इस तरीके से समाज के सभी वर्गों को सहकारिता की विकास यात्रा में जोड़ा गया है और वो जोड़ करके उस विकास यात्रा को हम सफल बना सकेंगे, ऐसा एक विधेयक है जिसमें सभी हितधारकों को, सभी समाज के वर्गों को एक साथ स्थान दिया गया है। ये बहुत ही स्वागत योग्य कदम है और निश्चित रूप से ये बहुत ही प्रभावशाली आगे साबित होगा।
योगेंद्र जी, सहकारी समिति जी जी जी।
अभी आपने पूछा था कमज़ोर समितियों के बारे में, जो समितियां निर्जीव हो रही हैं या कमज़ोर हो रही हैं, उनके लिए पुनर्संरचना के लिए और उनको पुनर्जीवन प्रदान करने के लिए, फिर उनको सेवा योग्य बनाने के लिए एक इसमें फंड की स्थापना की गई है। उस फंड से समितियां पुनः जो निर्जीव हो चुकी हैं, निष्क्रिय हो चुकी हैं, उनको सक्रिय बना करके फिर सेवा योग्य बनाया जा सकेगा, ऐसी भी इसमें व्यवस्था की गई है।
योगेंद्र जी, आप ये मानते हैं ये भी एक बड़ा प्रावधान है कि कर्मचारियों की भर्ती की प्रक्रिया में रिश्तेदारों को नौकरी नहीं, क्योंकि बहुत से ऐसे मामले सामने आए हैं जहां समितियों के चुनाव उससे प्रभावित हुए, जहां परिवार के सदस्य रहे तो जिसकी वजह से बाकी सदस्यों की कोई आवाज ही नहीं होती है।
नहीं नहीं, बिल्कुल ठीक बात है। नहीं नहीं नहीं, बहुत सारी चीज़ें देखिए इसमें सुगम की गई हैं। कर्मचारी जो भी हमारे डायरेक्टर्स हैं, जो भी हमारे बड़े अधिकारी हैं, यहाँ पे उनके लोगों को नौकरी में नहीं रखा जाएगा।
जी।
साथ ही कुछ थोड़ा सा जो एक व्यवस्था ये भी इसमें है कि आप किसी भी तरीके से अगर बोर्ड की मीटिंग में है कोई आदमी अगर निष्कासित किया जाएगा सदस्य को, पुनः आने में तीन साल का समय दिया गया है, पहले एक साल था। इस तरीके से जो कमियों की संभावना है, हमने कहा ना कमियों की जो संभावना थी उन सबको रोका गया है और ये सोचा गया कैसे विकास के लिए विधेयक को बहुत ही ठीक ढंग से बनाया जाए। तो मेरे ख्याल से ये एकदम आदर्श है और इस आदर्श विधेयक के आने से समितियों की क्रियाशीलता, समितियों की भागीदारी और उसके सदस्यों की भागीदारी और वो जो SahkarSeSamriddhi की एक परिकल्पना जो बनी है उसको साकार करने में बहुत हमें योगदान मिल सकेगा।
योगेंद्र जी, अमित शाह ने आज इस, इस बिल को पटल पर रखते हुए बहुत साफ कहा कि ये विधेयक आने वाले समय में बहुराज्य सहकारी समितियों की पूरी कार्य संस्कृति को बदल देगा। क्या आपको लगता है कि लंबा इंतजार करना पड़ा है ये तमाम चीजें जो बड़े बदलाव हुए हैं इनकी तरफ एक अनदेखी सरकारों की रही?
ये बहुत एक ये ये बहुत बड़ा बदलाव है और निश्चित रूप से सहकारिता के माध्यम से एक नई विकास क्रांति का आगाज हुआ है और उस आगाज में हम सभी को लाभ पहुंचने वाला है। पूरे समाज को सहकारिता के माध्यम से कोई एक काम नहीं होता है। सहकारिता सभी क्षेत्रों में उपस्थित है और सभी क्षेत्रों में हमारी मल्टी स्टेट कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ भी हैं। तो सभी क्षेत्रों के सर्वांगीण विकास का एक नया रास्ता है। मैं इस रूप में इस विधेयक को देखता हूँ।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद योगेंद्र जी स्टूडियो आने का और विस्तार से इस विषय पे बात करने के लिए कि किस तरह से बहुराज्य सहकारी समितियां जो हैं अब इस विधेयक के साथ एक नए बदलाव के साथ भारत के विकास में एक तरह से एक नई दिशा भी देंगी, साथ ही साथ ग्रामीण अर्थव्यवस्था को भी और मजबूत करेंगी, किसानों को और मजबूती मिलेगी। बहुत बहुत धन्यवाद योगेंद्र जी।
धन्यवाद।